Hello student, आज के इस वीडियो में हम लोग Biology के very most important question जो हम लोग डिस्कस कर चुके हैं, एक्सप्लेन कर चुके हैं और एक्सप्लेनेशन हम बता भी चुके हैं, तो उन सभी क्वेश्चन का हम लोग फास्ट रिवीजन करेंगे, जो कि GSVM Bsc nursing जो स्टूडेंट्स अप्लाई किए हैं फॉर्म 18 अक्टूबर को हो, और जो BHU के BSc nursing के लिए अप्लाई किए हैं उन student के लिए ये सभी क्वेश्चन very most important हैं। तो हम लोग 15 क्वेश्चन में लगभग 40 टू 50 क्वेश्चन डिस्कस करेंगे और ये सभी क्वेश्चन इंपॉर्टेंट हैं। तो ये फास्ट रिवीजन होगा, ओनली क्वेश्चन पढ़ेंगे और आंसर बताएंगे और इसका एक्सप्लेनेशन जिस भी student को देखना तो मेरे चैनल पे सभी ये क्वेश्चन कराए गए हैं एक्सप्लेन के साथ, तो वो आप कर सकते हैं, वो आपके लिए हेल्पफुल होंगे, बट ये रिवीजन के लिए हैं। तो आप ये मत कहिएगा कि सर एक्सप्लेन मत एक्सप्लेन करिए, एक्सप्लेन इसमें नहीं होगा, बट, बट आप लोग को एक क्वेश्चन रिवीजन है, तो क्वेश्चन आप लोग के लिए very most important question है। चलिए क्वेश्चन नंबर फर्स्ट हम रिवाइज करते हैं। Which of the following gas was absent in the atmosphere at the time of origin of life? जीवन के उद्भव के समय निम्नलिखित में से कौन सी गैस वातावरण में उपस्थित नहीं थी? तो वो ऑक्सीजन थी। ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा। Next question number, the process of joining amino acid is called. Amino अम्ल के जुड़ने की प्रक्रिया को क्या कहते हैं? तो ट्रांसलेशन कहते हैं। ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा। और question number third, the first menstruation begins at the puberty is known as. पहला मासिक स्राव यौनारंभ के समय होता है, जिसको क्या कहते हैं? तो मीनार्ची कहते हैं। फर्स्ट मेंस्ट्रुएशन साइकिल जब आती है तो वो उसको मीनार्ची कहते हैं, और लास्ट जब बंद होता है तो मीनोपॉज कहते हैं। Question number fourth, an alleles that mask the effect of another allele is called. एक विकल्पी जो दूसरे विकल्पी के प्रभाव को ढक देता है क्या कहलाता है? तो ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा, डोमिनेंट। student आप लोग सभी लास्ट तक क्वेश्चन देखिएगा, सभी क्वेश्चन इंपॉर्टेंट हैं और ये फास्ट रिवीजन चल रहा है। अगर student कोई भी क्वेश्चन आप लोग को नहीं आ रहा है तो आप एक्सप्लेन देख सकते हैं, हमारे पिछले वीडियो में सभी क्वेश्चन मैं एक्सप्लेन भी किया हूँ। Which of the following crosses is a test cross. Test cross, cross का क्या सिंबल होता है आप लोग को student ये देखना है, तो ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा। इसमें एक कैपिटल टी स्मॉल टी होता है, क्रॉस करा जाता है, स्मॉल, स्मॉल टी और स्मॉल टी, ये सिंबल होता है टेस्ट क्रॉस का, तो ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर सिक्स देखेंगे, which one among the following pairs of nitrogenous base of nucleic acid is wrongly match with the category mention against. जो इसमें नाइट्रोजनस बेस दिए गए हैं उनको देखना है कौन सा इसमें गलत दिया गया है, तो एडेनिन और थाइमिन प्यूरिन दिया गया है, तो यही गलत हो जाएगा, प्यूरिन नहीं एडेनिन होना चाहिए, तो ऑप्शन नंबर फर्स्ट ही सही हो जाएगा। Seventh number question, the bond that hold the two complementary strand of DNA together is. कह रहा है कि कंप्लीमेंट्री स्ट्रैंड ऑफ डीएनए का जो उसमें होता है कौन सा, दोनों के बीच कौन सा बॉन्ड होता है, तो इसमें हम लोग कम्प्ली कम्प्लीमेंट्री स्ट्रैंड ऑफ डीएनए का जो बॉन्ड होता है वो हाइड्रोजन बॉन्ड होता है, तो ऑप्शन नंबर डी ही सही हो जाएगा। Question number eight, Darwin finches are good example of. Darwin finches जो था, डार्विन की चिड़िया का अच्छा उदाहरण क्या है? तो ऑप्शन नंबर फर्स्ट सही हो जाएगी, adaptive radiation. B option convergent evolution दे रहा है, सी इंडस्ट्रियल मिलेनिज्म और डी कनेक्टिव लिंक। तो option number first adaptive radiation सही हो जाएगा। Question number nine, the fossils of this man provide first evidence for the burial the dead. कह रहा है इस मानव का कौन से मानव का जीवाश्म जो अपने मृत शरीर को दफनाने का पहला स्थान प्रस्तुत करता है? तो कौन शुरू किया था, कौन सा मैन था? Peking man, Java man, Cro Magnon man या निएंडरथल? तो ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा, निएंडरथल मैन शुरू किया था आदमी को दफनाने में, दफनाने को। Question number ten, the confirmation test for typhoid fever के लिए कौन सा टेस्ट कराया जाता है? तो फर्स्ट ऑप्शन सही हो जाएगा, बीडाल टेस्ट हम लोग कराते हैं। क्वेश्चन नंबर 11, होलिस्टीन और फ्रिसन, ब्राउन, स्विस और जर्सी जाने माने हैं, क्या है? तो ये सभी गाय हैं, काऊ हैं, और ये ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा, एग्जोटिक ब्रीड ऑफ काऊ है, गाय की विदेशी नस्ल है सब। तो क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व देखेंगे, the gas present in maximum proportion of gas, गोबर गैस में सबसे अधिक गैस कौन सी होती है? तो ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा, मीथेन गैस होती है, सबसे अधिक गैस होती है। Mention the wrongly match pair among the following, कौन सा इसमें रॉन्ग मैच किया गया है? तो वाटर हाइसिंथ को रनर से यहाँ पे ऑफसेट होना चाहिए था और ये रनर से मैच किया है, तो यही ऑप्शन गलत हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा और गलत पूछ भी रहा था। Next question number fourteen, the scutellum observe in grain of wheat or maize comparable to which part of the seed in other dicotyledonous. गेहूं या मकई के अनाज में पाए जाने वाला जो अन्य द्विबीजपत्री के किस भाग से तुलना की जा सकती है? तो कॉटिलीडन से तुलना की जा सकती है, ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन, ये स्टूडेंट फास्ट रिवीजन हो रहा है, तो आप लोग अगर एक्सप्लेन देखना है तो वीडियो आप एक्सप्लेन, ये सभी क्वेश्चन एक्सप्लेन किए गए हैं, वहाँ से देख सकते हैं स्टूडेंट। ये आप लोग वीडियो कंप्लीट देखिए, सभी क्वेश्चन इंपॉर्टेंट हैं और रिवीजन फास्ट रिवीजन चल रहा है। Fifteen number question, nucellar polyembryony seen in the polyembryony किसमें देखा जाता है? तो वो सिट्रस, ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा। Sixteen number question, which of the following have a special cellular thickening at the micropylar tip of the embryo sac. तो सिक्सटीन नंबर ऑप्शन कौन सा सही हो जाएगा? ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा, सिनर्जिड्स होते हैं। Next question number seventeen, the Leydig cells found in the human body are the excretory source. मानव शरीर में पाई जाने वाली लीडिंग कोशिका किसके किसके स्रावण को स्रोत है? तो वो सेवनटीन का ऑप्शन नंबर बी आप लोग सही करेंगे, एंड्रोजन या testosterone. Next question number eighteen, the endometrium in the lining of. Endometrium किसकी लाइनिंग होती है? ब्लेडर की, वेजाइना की, यूट्रस की, फैलोपियन ट्यूब। तो यूट्रस की ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा। इसमें तीन लेयर होती है, एक्टोडर्म, इसमें पेरिड पेरिडियम और मायोमेट्रियम और इंडोमेट्रियम होती है।
तीन लेयर होती हैं। Next question number 19, which among the following is also part include in the group of external genitalia in human females. Human female में एक्सटर्नल जेनाइटेलिया पूछ रहा है और दिया है लाइबिया मेजोरा दिया है, लेबिया माइनोरा दे रहा है, और इसमें कौन सा होगा जो एक्सटर्नल बड़े भगोष्ठ और छोटे भगोष्ठ के अतिरिक्त मानव मादा में बाह्य जननांग समूह में निम्नलिखित में से कौन सा भाग शामिल होता है? तो क्लाइटोरिस होता है। ऑप्शन नंबर फर्स्ट सही हो जाएगा। Question number 20, which of the following hormone induce parturition. Parturition में कौन सा हार्मोन चाइल्ड बर्थ को पार्चुरेशन कहते हैं? तो उसमें ऑक्सीटोसिन हार्मोन हेल्प करता है जो न्यूरोहाइपोफाइसिस से क्रिएट होता है। Question number 21, medial termination medical termination pregnancy MTP is consider safe up to how many weeks of pregnancy. तो ये थ्री मंथ तक आप सेफ होता है एमटीपी। तो थ्री मंथ में कितने वीक्स होते हैं? एक एक महीने में चार वीक्स, तो चार तिया बारह, ट्वेल्व वीक्स हो जाएंगे। ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा। Question number 22, family planning programme आज लॉन्च जो किया गया था इंडिया में ही किया गया था, वो डी ऑप्शन सही हो जाएगा 1951। Question number 23, if a colour blind woman marry a normal vision man their sons will be, तो जो उसके सन्स होंगे सभी कलर ब्लाइंड होंगे। ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा। Question number 24, semi conservative replication of DNA was first demonstrated in. DNA का अर्ध संरक्षी प्रतिकृतिकरण सर्वप्रथम में प्रदर्शित किया गया था, तो किसमें देखा गया था? तो ये कौन, मैथ्यू मिशेलसन और सिथाल ने देखा था, तो ऑप्शन नंबर सही फर्स्ट सही हो जाएगा, E coli bacteria. 25 question number, which of the following type of antibody is abundantly present in the yellowish fluid colostrum secreted by the mother during initial days of lactation. दुग्ध स्रवण के आरंभिक दिनों में माता द्वारा स्रावित किए जाने वाले द्रव कोलेस्ट्रम में निम्नलिखित में से सबसे अधिक कौन सी एंटीबॉडी पाई जाती है? तो 25 नंबर का आप कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा? ऑप्शन नंबर आईजीए सबसे अधिक एंटीबॉडी पाई जाती है। Next question 26, location on site in the human DNA where single base DNA difference occurs are called, उसको क्या कहते हैं? जिसमें मानव डीएनए में वह स्थान जहां एकल क्षार डीएनए अंतर होता है तो उसको कहलाते हैं S N S N P, single nucleotide polymorphism कहते हैं। तो ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा। Next question number 27, student आप लोग लास्ट तक वीडियो देखिए, सभी क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है नर्सिंग पैरामेडिकल फार्मेसी के लिए। जो भी स्टूडेंट BSc nursing का फॉर्म अप्लाई किए हैं GSVM medical college BHU BHU से, तो उन सभी स्टूडेंट के लिए सभी वीडियो इंपॉर्टेंट है। और बाद में जिस भी स्टूडेंट को फॉर्म डालना होगा cpnet saifai Etawah के थ्रू paramedical nursing pharmacy के डिग्री एंड डिप्लोमा कोर्स करने के लिए, तो उन स्टूडेंट के लिए भी स्टूडेंट के लिए भी ये क्वेश्चन सभी इंपॉर्टेंट है। और मेरे चैनल पे सभी क्वेश्चन कराए जा रहे हैं आप ही लोग के लिए, फिजिक्स chemistry Biology तीनों कराए जा रहे हैं और प्लेलिस्ट बनी है, जाके चेक करिए और सभी वीडियो देख के ही जाइए एग्जाम देने। चलिए क्वेश्चन नंबर 27 देखते हैं। Organic compound that first evolve on the earth requires origin of life where. जीवन के उद्भव के लिए वांछित जैव यौगिकों में से पृथ्वी पर उत्पन्न प्रथम जैव यौगिक कौन सा था? तो ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा, proteins and nucleic acid.
Next question number 28, who propose that the first form of life could have comes from pre existing non living organic molecule. यह स्टेटमेंट किसने कहा था? तो ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा। ओपेरिन एंड हेल्डन ने क्या कहा था? कहा था कि प्रस्तावित किया कि जीवन का प्रथम रूप पहले से मौजूद निर्जीव जैव अणुओं से आया होगा। तो ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा, Oparin and Haldane. Question number 29, infective stage of Plasmodium in man. Man में जो इन्फेक्ट मानव में प्लाज्मोडियम के संक्रमण चक्रण क्या होता है? तो वो कौन सा पैरासाइट होता है? तो स्पोरोजॉइट। ऑप्शन नंबर बी ही सही हो जाएगा। Next question number 30, which one of the following is not a characteristic of cancerous cell where the remaining where are. इसमें कह रहा है इनमें से कौन सी कैंसर कोशिकाओं के विशेष नहीं है, कौन सा इसमें स्टेटमेंट कैंसरियस सेल के रिस्पेक्ट में गलत है। तो ऑप्शन नंबर देख लीजिए, डायरेक्ट टिक करिए B, they show contact inhibition, ये कंटेक्ट इनहिबिशन शो करते हैं, नहीं cancerous cell contact inhibition show नहीं करते हैं, तो ये गलत है। तो ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा। Next question number, which of the following is an opioid drug. Opioid drug कौन होते हैं? तो ऑप्शन नंबर फर्स्ट इज सही हो जाएगा, हीरोइन जो होते हैं ओपिऑइड ड्रग होते हैं। Question number 32, the linking of the antibody resistant gene with the plasmid vector became possible with. Plasmid वाहक के साथ प्रतिजैविकी प्रतिरोधी जी जुड़ाव के साथ अगर जोड़ने की बात कर रहा है और बायो में, तो वो एक जेनेटिक गम होता है जिसको कहते हैं डीएनए लाइगेज करते हैं, यही ज्वाइन करता है, जोड़ने में हेल्प करता है, जेनेटिक्स गम होता है। Next question number 33, biolistic gene gun is suitable for. जो बायोलिस्टिक जीन गन होते हैं वो किसके लिए सुटेबल होते हैं? डीएनए फिंगरप्रिंटिंग के लिए, डिसान पैथोजन वेक्टर के लिए। तो ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा, ये transform of plant cell, plant cell को ट्रांसफार्म कर देते हैं, ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा। Question number 34 important question है, what is true about BT toxin के रिस्पेक्ट में हम लोग को देखना क्या सही है। तो ऑप्शन नंबर डी देख लीजिए, the inactive prototoxin get convert into active form में इंसेक्ट गेट। इंसेक्ट के गट में जो इंटेस्टाइन में क्या पाती है, ये अल्कलाइन पीएच की वजह से इनएक्टिव प्रोटोटॉक्सिन जो कन्वर्ट हो जाती है एक्टिव फॉर्म में, तो ऑप्शन नंबर डी ही सही हो जाएगा।
Student question number 35 important question है और ये बार बार पूछा जाता है। स्टूडेंट जितने भी क्वेश्चन हम करा चुके हैं सभी क्वेश्चन का रिवीजन अब सीरीज चलेगी, तो एक वीक में लगभग दो वीडियोस किसकी रिवीजन सीरीज की आएगी। तो चलिए क्वेश्चन नंबर 35 क्या कह रहा है, lactic acid bacteria grow in milk and convert it to curd and improve its nutrition quality by increasing. Lactic अम्ल जीवाणु जो होते हैं वो दूध में वृद्धि, दूध में वृद्धि करता है और इसे दही में बदलता है तथा बढ़ाते हैं, इसकी पोषण गुणवत्ता बढ़ाता है। जब दूध से कर्ड में चेंज होता है तो किसकी क्वालिटी इंप्रूव करता है, वो जो लैक्टिक एसिड बैक्टीरिया होता है, vitamin E, B twelve, B one और सी। तो ऑप्शन नंबर बी इस क्वेश्चन का सही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 36, ये patient brought to a hospital with myocardial infarction normally immediately given.
रोध गलनक हृदयघात, मतलब अगर क्या हो जाता है, माइकोकार्डियल इन्फेक्शन हो जाता है, फिर उसके उसके बाद क्या पेशेंट को हार्ट अटैक आने के चांस रहते हैं। तो वाले एक रोगी को अस्पताल लाने पर सामान्यतः तुरंत क्या दिया जाता है? तो थर्टी थर्टी सिक्स ऑप्शन कौन सा, बी ऑप्शन सही हो जाएगा। ऑप्शन नंबर स्ट्रेप्टोकाइनेज दिया जाता है, जो स्ट्रेप्टोकोकस बैक्टीरिया से निकाला जाता है। तो स्ट्रेप्टोकाइनेस क्लाट ब्लास्टर को हटा देता है, रिमूव कर देता है, जो ब्लड वेसल्स में क्लाट ब्लास्टर बन जाते हैं। Thirty seven number question, immunosuppressive agent produce by microbe. ये कह रहा है एक सूक्ष्मजीवी द्वारा उत्पादित एक प्रतिरोध समनकारी क्या होता है? तो थर्टी सेवन का ऑप्शन नंबर फर्स्ट ही सही हो जाएगा, cyclosporin A. Next question number question number thirty eight, which among the following helps in absorption of phosphorus from soil by plant. निम्नलिखित में से कौन सा पौधे द्वारा फास्फोरस के अवशोषण में सहायता करता है? तो ये ग्लोमस होता है, जो फंगस का जीनस होता है, तो ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा। Next question, which of the following sets is hermaphrodite. Hermaphrodite bisexual पूछ रहा है, तो इसमें ऑप्शन नंबर फर्स्ट ही सही हो जाएगा। अर्थवर्म, लीच और स्पंज होते हैं ये हर्माफ्रोडाइट होते हैं, बाइसेक्सुअल होते हैं, एक ही में दोनों होता है, मेल और फीमेल, उसी को हर्माफ्रोडाइट बोलते हैं। Next question number forty, which one of the following periods is largely associated with extinction of dinosaur and increase in the following plant and reptiles. निम्नलिखित में से कौन सा काल बृहद डायनासोर की विलुप्ति और पुष्पी पादपों पर जीवों के बढ़ाने के साथ जुड़ा है? तो वो ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा, जुरासिक पीरियड। तो डायनासोर्स का डोमिनेंट पीरियड होता है। कह रहा है डायनासोर जो होते हैं विलुप्त होते हैं किस पीरियड में, और प्लांट रेप्ट प्लांट्स और रेप्टाइल फ्लावरिंग प्लांट जो होते हैं वो इंक्रीज होते हैं, तो ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा, क्रिटेशियस पीरियड होता है। Next question, elongation of the RNA polynucleotide polynucleotide chain always takes place. कह रहा है आरएनए पॉलीन्यूक्लियोटाइड श्रृंखला का लंबा होना किसमें होता है? तो ऑप्शन नंबर कौन सा, बी ऑप्शन नंबर सही हो जाएगा। ओकाजाकी फ्रेगमेंट होता है, रिप्लिकेशन जब होता है तो फाइव टू थ्री डायरेक्शन में with new nucleotide always added at three end side, तो ऑप्शन नंबर बी करेक्ट हो जाएगा। Next question number, Pusa Gaurav variety of Brassica is resistant to, जो रैपिड रैपिड सीड मस्टर्ड को क्या कहते हैं, ब्रेसिका कहते हैं। इसकी पूसा गौरव जो वैरायटी होती है ये किसके किसके लिए रेजिस्टेंस प्रोवाइड करती है, कौन से इंसेक्ट पेस्ट होते हैं? तो बयालीस का ऑप्शन नंबर बीस सही हो जाएगा, ये एफिड्स जो इंसेक्ट पेस्ट होते हैं उनके प्रति रेजिस्टेंस शो करती है। Next question number thirty three thirty three, which of the following represent in palindromic sequence in DNA. निम्नलिखित में कौन सा डीएनए में विलोम पदीय क्रम को दर्शाता है? तो हम लोग गटाक और सटाक देखेंगे। गटाक ये देख लीजिए, फाइव इस टू थ्री डायरेक्शन में क्या होना चाहिए, गटाक होना चाहिए, और थ्री टू फाइव डायरेक्शन में सटाक होना चाहिए।
तो ऑप्शन नंबर कौन सा, तिरालीस का ऑप्शन नंबर कौन सा सही हो जाएगा ये देख लीजिए student, option number D correct हो जाएगा। Forty four number question, what was the key finding from Griffith experiment using live and heat killed pathogenic bacteria. जीवित और उष्मा द्वारा मारे गए रोगजनक जीवाणुओं का प्रयोग करते हुए ग्रिफिथ प्रयोग की मुख्य खोज क्या थी? तो ये क्या खोजे थे ग्रिफिथ ने जो खोजे थे, तो ऑप्शन नंबर डी देख लीजिए, जेनेटिक मटेरियल जो होता है कैन बी ट्रांसफॉर्म हो जाता है फ्रॉम डेड से टू लिव बैक्टीरिया और स्ट्रेन चेंज हो जाती है, तो इसमें ऑप्शन नंबर डी करेक्ट हो जाएगा। Next question number forty five, the gene that control many characters is called. कह रहा है कई गुणों को नियंत्रित करने वाली जीन क्या कहलाती है? अगर वन जीन मेनी कैरेक्टर को, वन जीन मेनी कैरेक्टर को करता है तो उसको क्या कहते हैं? 45 का ऑप्शन नंबर हम लोग देखेंगे, option number C pleiotropic gene सही हो जाएगा। एक जीन, एक जीन करेक्ट कंट्रोल करता है मेनी कैरेक्टर को तो उसको प्लियोट्रॉपिक जीन कहते हैं। Next question number 46, condition of karyotype two N plus minus one and two N plus minus two are called. ये कह रहा है two N plus plus minus के मीन्स क्या होता है, लॉस, प्लस का मीन्स होता है गेन प्राप्त करना और माइनस का मतलब होता है लॉस। तो लॉस और गेन ऑफ क्रोमोसोम होता है किसमें, एन्यूप्लॉइडी में होता है। तो 46 का ऑप्शन नंबर फर्स्ट इज सही हो जाएगा, 46 का फर्स्ट ऑप्शन। चलिए स्टूडेंट हम लोग ये, ये रिवीजन सीरीज जो है ये हम लोग यहीं पे ख़त्म करते हैं और नेक्स्ट वीडियो रिवीजन सीरीज की बेस्ट क्वेश्चन के साथ आएगी। बट आप, आप लोग स्टूडेंट चैनल को ज़रूर शेयर करें और जो भी student nursing paramedical pharmacy 2020 entrance exam qualify करके government college UP UMS saifai Etawah से कोर्स करना चाहते हैं तो उन सभी लोगों के लिए मेरे चैनल पे फिजिक्स केमिस्ट्री बायोलॉजी के क्वेश्चन कराए जा रहे हैं और प्लेलिस्ट बनी है, तो आप लोग complete video देखिए और सभी वीडियो देख के तब जाइए एग्जाम देने। तो स्टूडेंट जो भी स्टूडेंट नर्सिंग पर जो BSc nursing के लिए gsvm Medical College में फॉर्म अप्लाई किए हैं 18 अक्टूबर के लिए, तो उन लोगों के लिए, उन स्टूडेंट के लिए ये वेरी हेल्पफुल जो फास्ट रिवीजन मेरा वीडियो चलेगा, सभी क्वेश्चन रहेंगे 40 टू 45 क्वेश्चन, 50 क्वेश्चन तक रहेंगे एक वीडियो में, तो उन सभी स्टूडेंट के लिए वेरी हेल्पफुल होगा। चलिए स्टूडेंट आप लोग कमेंट्स लाइक सब स्टूडेंट करते रहिए और चैनल को ज़रूर ग्रो कराइए, तेज़ी से ग्रो कराइए। थैंक यू, धन्यवाद स्टूडेंट।